नश्कार आप देख रहे हम आजक्म जंक्शन मैं डॉक्टर प्रदीव कुमार हाजिर हूँ क्रेकडर नैट सीरिस की एक और वीडियो के साथ साथियों, आज हम चर्चा करेंगे Press Information Bureau के बारे में कि Press Information Bureau क्या है, इसकी क्या जिम्मेदारियां है, क्या इसकी functioning होती है, कब इसकी स्थापना हुई, इसका इतिहास क्या है और वर्तमान में ये किस प्रकार कारे करता है प्रतरकारिता के विद्यार्थियों के लिए बहुत जरूरी है, और हमेशा हर एक्जाम में, नकेवल एक्जाम में, प्रतियोगी प्रिक्षाओं में, बलकि उनके जो योजी और पीजी कॉर्सिज के जो syllabus है, उसके लिए भी कहिना कहीं, महित्वपूर्ण है, और साथ ही, आम शुरूरी बारे में जानना बहुत सँरूरी बहुत है शुरू करते हैं आज Ke नजड़ने से पहले हम पी बीयून को समझेंगे फिर हम बात करंगे करन्फ या जो आज नाम है उसका रूप या नाम पहले अलग होता था बहुत साल पहले वह अलग तरीक से कारे करता था तो अगर हम बात करें PIB की तो 1929 में जून 1929 में इसको एक small cell के रूप में इसका गठन किया गया जब British Government के अंडर Hindustan होता था तब Home Ministry के अंडर PIB का गठन हुआ वर उसको इक बहुत small cell थी, बहुत छोटा सा यह एक तरह से कह सकते हैं, इसको प्रकोष्ट था, इसको publicity cell कहा जाता था, और इसके जो पहले head थे, वो थे Dr. L. F. Rushbrook Williams, और उनके जो head थे, जो cell के, publicity cell के जो head थे, उनको बोले जाता था, officer on special duty, तो 1919 में PIB की शुरुवात हुई, लेकिन इसका तब रूप अलग था, तब इसके purposes थोड़े से अलग थे, और समय के साथ यह थोड़ा बदलता था, उसके बाद PIB का जो main task उस समय था, उसको हम जानने की कोशिश करते हैं, तो Press Information Bureau, जो पुराने रूप में था, 1919 में जब इसक जो कार्या था, that was to prepare a report on India to be placed before the British Parliament, यानि British संसत के सामने, भारत देश के उपर एक रिपूर्ट तियार करके इसको देने थी cell को, और इसले इसका गठन किया गया, शुरुवाती स्टेच विसका कार्या यह दिया गया, और 1920 आते आते, यानि इसके गठन के डेड़ साल बाद लगबग, 1920 आते आते, इस cell का जो नाम है, वो बदल दिया गया, और इसको बोला जाने लगा, Central Bureau of Information, और जो Dr. L.F. Rushbrook है, उनको Director of this Bureau बनाया गया, यानि पहले वो Officer on Special Duty थे, जब इसको Publicity Cell बोला गया, then 1920s के end में यह बन गया, Central Bureau of Information, और Dr. L.F. Rushbrook को बना दिया गया, इसका Director, इसके बाद अगर हम बात करें कि उस वक्त किस पर्पोस से इसका घठन किया गया, क्या इसका में काम क्या था, तो जो Professor Williams है, उन्होंने Press Laws Committee के सामने, 1921 में बताया कि Central Bureau of Information क्या है, ये क्या काम करता है, तो उन्होंने बताया कि Link Between the Government and the Press, ये जो Bureau है, ये एक सरकार और सरकार को अगर Press से कुछ Information देना है, उसको Invite करना है, उसको बलाएगा, तैन Press में क्या Publish हो रहा है, उसके बारे में सरकार को अवगत करवाएगा, यानि Government और Press के बीच में कड़ी का काम उन दोनों को जोडने वाला, उनके बीच में करने के लिए इस Bureau का गठन किया गया, जो Major Function था, वो ये था कि Press को एग्जामिन ये Bureau करता था कि Press में किस तरह की खबरें चप रही हैं, किस तरह से लोग सरकार को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, सरकार के जो actions हैं, उसको लेकि कैसा reactions को, कैसा reaction लोगों में आ रहा है, प्रेस में किस तरह की खबरें चप रही हैं, प्रेस इसका जो मेडिया और साथ ही जो देश्री भासाओं के जो है वर्नाकुलर जो प्रैस हिंदुस्तान के लग-लग भासाओं में जो समाचार पत्रिया पत्रिकाइच अपरी है वो किस तरह का पब्लिकेशन कर रही है उसमें क्या चप रहा है वो सरकार तक रिपोर्ट करना और इसके बाद इसमें एक और बदलाव किया गया कि जून 1st 1923 इसमें Central Bureau of Information was put on a permanent footing as the Bureau of Public Information यानी Central Bureau of Information को Bureau of Public Information बना दिया गया और 1941 में J. Natarajan वो इसके पहले एक तरह से कह सकते हैं कि J. Natarajan विकेम दो फॉस्त इंडियन तो भी हैड दा ब्यूरो अज प्रिंसिपल इंडिया ग इसर यानी हिंदुस्तान के पहले एक तरह से J. Natarajan विकती थे जिनोंने इसको हेड किया प्रिंसिपल इंफॉर्मेशन ऑफिसर बने इस ब्यूरो के इससे पहले जैसे हमने कहा कि प्रोफेसर विलियम्स जिम्मेदारी को अलग अलग तरीके से उन्होंने संभाला और 1946 में जिस organization का नाम जो finally हम देख रहे हैं Press Information Bureau कर दिया गया आज अगर हम इसके status की बात करें कि आज P.I.B. क्या है तो आज P.I.B. जो है वो एक Nodal Agency है शुरुआत में हमने जैसे जिकर किया वो Home Ministry के अंडर आती थी तेकिन आज ये एक Nodal Agency है P.I.B. और Government of India का जो Ministry of Information and Broadcasting है उसके अंडर ये एक तरह से काम करती है इसका Headquarter New Delhi में है और 8 यानि 8 इसके Regional Offices है और 34 Branch Offices है जहां पर कार्य होता है Press Information Bureau का काम क्या है हमने पहले डिसकुस किया कि पहले क्या काम था ये एक Link था प्रेस और Government के बीच में तो आज भी जो Press Information Bureau है वो क्या करता है सरकार की जो उपलबदिया है सरकार ने कुछ नया Campaign launch करना है तो उसको एक तरह से Information को Disseminate करता है Through Print Media, Electronic Media, Web Media उन सब के बारे में Government के जो Plans है, Policies है, Programs है, Initiatives है, Achievements है उन सब को Disseminate करता है Through the Different Platform of Mass Media, साथ ही Mass Media में उन schemes को लेके क्या reaction आ रहा है, क्या feedback आ रहा है, उसको भी सरकार तक वो पहुंचाता है और अगर हम बात करें, Current Director General की बात करें, KS धत्वालिया जी जो है, वो इसके Director General है और इस तरह से PIB कारे करता है, तो इस परकार सरकार के विभिन विभागों के लिए, एक तरह से Public Communication का काम करता है मीडिया रिलेसंस उनके लिए बनाता है, PIB कुछ एक विभाग है, जहां पे अपना एक सिस्टम बना हुआ, पॉब्लिचिटी फंक्शनिंग का पॉब्लिचिटी का, उनको छोड़के, तो ज्यादातर डिपार्टमेंट्स के लिए, मैक्सिन डिपार्टमेंट्स के लिए, PIB जो है, एक तरह से अनपेड पॉब्लिचिटी, अलग-अलग डिफ्रेंट्रेंट्रेंट मीडिया के माधम से करता है, और अगर हम बात करें कुछ पतरकार, जो जिनको एक्रिडेक्शन की सुईधा मिलती है, जिनको जो वरिष्ट पतरकार होते हैं, जिनको काफी अनुभ मीडिया के, जिनको एक्रिडेक्शन मिला हुआ है, तो दोस्तों, आज हमने चर्चा की प्रेस इंफर्मेशन प्यूरो के बारे में, इसका जो मेजर वर्क है, वो है गौवर्मेंट की स्कीम्स को, उसकी योजनाओं को, उसकी वेलफेर स्कीम्स को, प्रेस के माधम से डिसेम करना लोगों में, और साथ में प्रेस में क्या पब्लिश हो रहा है, वहां का फीडबेक जो है, वो सरकार तक पहुचाना था कि सरकार उस फीडबेक के हिसाब से योजनाओं में, और कुछ रिवाइज कर पाए, उनको एमेंडमेंट में कुछ कर पाए, और अल्टिमेटली जो है, वो रास्टर का विकास हो, समाज का विकास हो, तो पी आई भी इस तरीके से काम करता है, तो दोस्तों, आगे भी हम इसी तरह के विशों पर चर्चा करते रहेंगे, और क्रेक दा नेट सीरीज में, हम लगातार नई वीडियो के साथ आपके बीच उपस्तित होते रह के भीचा करते रहेंगे?